नगनिगम शिमला ने लोगों को बड़ी राहत दी है भारी भरकम कूडे के बिलों को जमा करवाने में लोगों को काफी दिक्कतें पेश आ रही थी लोगों की सुविधा के लिए नगनिगम शिमला ने कूडे के बिलों को किष्टों में लेने का निर्ने लिया है एक साथ बिल भरने में असमर्थ लोग पांच या दस किष्टों में बिल चुका सकते हैं आगामी वितवर्ष 2021 में शिमला वासी अगर अपना कूडे का बिल एक साथ जमा करवाएंगे तो नगनिगम शिमला द्वारा करीब 10 से 15 प्रतिशत की छूट दी जाएगी वहीं जिनका कूडे का बिल अधिक आया है वे लोग किष्टों में कूडे का बिल जमा करवा सकते हैं लोकडाउन के दौरान निगम द्वारा जारी किये गए कूडे के बिलों को किष्टों में जमा करवाने पर पैनेल्टी नहीं लगाई जाएगी जिन लोगों को ऑनलाइन बिल जमा करवाने में दिक्कतें पेश आ रही हैं उनके लिए निगम द्वारा लोकमित्र केंद्र में सुविधा प्रदान की जाएगी मीडिया से बातचीत के दोरान नगर निगम शिमला के स्वास्ते अधीकारी डॉक्टर चेतन चोहान ने कहा कि लोगों को आगामी वितवर्श 2021 का कूडे का बिल एक साथ जमा करवाने के लिए निगम कारयाले आकर आवेदन करना होगा काफी लोगों का कमर्शियल एस्टेबलिश्मेंट में लोगों का कूडे का बिल काफी जादा आ रहा है उसके लिए हमने ये डिसाइड किया है कि वो कूडे का शुल्क जो है इंस्टॉल्मेंट्स में 5-10 इंस्टॉल्मेंट्स में दे सकते हैं जब वो उसके लिए आप यहां पर आके आफिस में अप्लाई कीजिए अप्लिकेशन दीजिए कि आपका इतना भी लाया है उसके उपर हम और आप इंस्टॉल्मेंट्स में देना चाते हैं तो हम उसको इंस्टॉल्मेंट्स में कनवर्ट कर देंगे और इसी के साथ जो है आपके वो उस जो लॉकडाउन पिरिट का जो अमाउंट है उस पे जो पेनल्टी और सर्चार्ज लग रहा था वो नहीं लगेगा अगर आप उसको इंस्टॉल्मेंट्स में पे करते हैं और साथ में जैसे अब यह फैनेशल एर खतम हो रहा है अपरेल स अपरेल दोजार इकी से मार्च 2022 तक कोई इकठा अपना कूड़े का बिल देना चाहता है तो वह अपरेल में आवेदन कर सकते हैं प्रील में अपना कूड़ा के बिल दे सकते हैं जिसमें और अगर इकठा देते हैं मौन्ट फूरा एक साल का तो उस पे 10 परसंट मिलेगा औ है कि ओनलाइन कम वो बिल नहीं का भुगतान नहीं कर पा रहें तो इसके लिए हम जो है लोकमितर के इंदर के साथ टाइब करके कुछी टाइम में यह वरस्ता जो है आपको हर लोकमितर के इंदर पर भी उबलब्द होगी वहां पर भी आप अपना कुड़े का शुल जमा हुआ सकते हैं खराब हालत में पड़े इंदर को लेकर पूछे गए सवाल के जवाब में डॉक्टर चेतन चौहा ने कहा कि जिन कमपनियों द्वारा इंदर्ट का निर्मान किया गया है उन कमपनियों के इंजिनियर जल्द शेहर का दोरा कर शोचालेओं का निरिक्षन के साथ किया है जो हमारे जितने भी कम्मिनीटि टॉलेट्स हैं पुब्लीक टॉलेट्स है यूरिनल्स तॉलेट्स है इनकी सब रेख रखवाओ और देख भाल जो है अब सुलब इंटरनेशनल करेगा रही बात इट वालेट्स की तो इनके आज जो हमारा जो कंपनीज ने इनको लगाया था एराम और दूसरी कंपनी ने तो अभी वो उनके इंजिनियर्स आ रहे हैं वो अपमारे सुलप इंटरनेशनल के साथ मिलके इन सब का निरिक्षन करेंगे और इनमें क्या क्या दिक्कत ह और क्या से क्या कैस में प्रॉप्लम्स है उनको ठीक करेंगे और उसके बाद हम आशा करते हैं कि सुलप वहां पे जो है अपने लोगों को रखेगी और वहां पे जो भी आए उनको गायड भी करेगी और इसाथ में इन मशीनों की निगरानी भी हो सकेगी Bureau Report City Channel शिमला